Hey kids, welcome back to Magnet Brains. मैं हूं खुशी भटनागर और आज हम करने वाले हैं आपकी क्लास का चैप्टर नंबर 14 जिसका नाम है नटखट चूहा और उसकी Worksheet. तो नटखट चूहे की कहानी तो हम पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने वो नटखट चूहे की बहुत सारी शरारत के बारे में पढ़ा था कि कैसे उसने सबके सामने अपनी बात इतनी आसानी से मनवा ली और सबको उसकी बात माननी ही पड़ी, क्योंकि आखिर में वो क्या देता था, सबको धमकी देता था कि अगर मेरी बात नहीं मानी तो मैं ये कुतर दूंगा, अगर मेरी बात नहीं मानी तो मैं तबाही मचा दूंगा। इस तरह की धमकी के कारण सबको उसकी बात माननी पड़ती थी और पूरी करनी पड़ती थी उसकी ख्वाहिश। तो वो इसी तरह से अपनी बात मनवा लेता था सभी के सामने। तो वो थी हमारी कहानी। पर अब हम करने वाले हैं Worksheet, क्योंकि Worksheet की एक्सरसाइज करती है आपका चैप्टर रिवाइज। तो Worksheet इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, इससे हमारी कहानी रिवाइज भी हो जाती है, कविता होती है वो भी रिवाइज हो जाती है और हमें थोड़ी और एक्स्ट्रा एक्सरसाइज मिल जाती है, जिससे हमारा चैप्टर जो है वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और अच्छे से हमें समझ आ जाता है। ठीक है, तो अगर आपने पहले कहानी नहीं पढ़ी है तो पहले जाके वो मज़ेदार कहानी पढ़ लीजिए, जो कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से कहानी पढ़ लीजिए और फिर Worksheet करिए, तो आसानी से यूं ही आपसे Worksheet जो है वो बन जाएगी। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी Worksheet. Worksheet की पहली एक्सरसाइज है खालिस्तान भरो। तो आपको ये बॉक्स दिया हुआ है, इसमें कुछ शब्द दिए हुए हैं और यहाँ पे कुछ खाली जगह दी हुई है। तो वाक्य को पढ़ना है, यानी सेंटेंस को हमें पढ़ना है और कहानी को याद करके इसमें से, इस बॉक्स में से सही शब्द चुनकर यहाँ पर लिखना है। तो हर एक के साथ हम ऐसे ही करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चूहा बहुत ही डैश और बड़ा ही चालाक था। बहुत ही क्या था? बहुत ही नटखट था। चूहा क्या था? बहुत नटखट था। फिर है चूहे का मन कुछ ना कुछ डैश करने को करता रहता था। क्या करने को? हमेशा शरारत करने को करता रहता था। ठीक है, डैश के कारण बिल से बाहर निकलते ही, डैश के कारण बिल से बाहर निकले बहुत दिन हो गए थे। क्यों जो था चूहा बाहर नहीं निकल रहा था? क्योंकि बारिश के कारण चूहा बाहर नहीं निकल रहा था। ठीक है, फिर है चूहे ने दर्जी को रेशमी डैश दिया। चूहे ने डैश क्या दिया? दर्जी को रेशमी कपड़ा दिया कि वो उसकी टोपी सिल दे। तो चूहे ने दर्जी को रेशमी कपड़ा दिया। नटखट चूहा डैश में राजा के पास पहुंच गया। राजा के पास कहाँ पहुंचा था? राज महल में पहुंच गया था।
ठीक है, तो हमने सारे शब्दों को चुनकर सही जगह पे लिख दिया है। एक बार पढ़ के देखते हैं। चूहा बहुत ही नटखट और बड़ा ही चालाक था। चूहे का मन कुछ ना कुछ शरारत करने को करता रहता था। बारिश के कारण बिल से बाहर निकले बहुत दिन हो गए थे। चूहे ने दर्जी को रेशमी कपड़ा दिया। नटखट चूहा राजमहल में राजा के पास पहुंच गया। ठीक है, तो ये है रिक्त स्थान जो हमने सही शब्द चुनकर उन्हें जगह पे भर लिया है। इसे आप लिख लीजिए, वीडियो को पॉज करके, लिखे बगैर आगे नहीं बढ़ेंगे। हिंदी लिखे बगैर आगे बढ़ने का कोई मतलब ही नहीं है, तो लिखें और फिर उसके बाद प्ले करके मेरे साथ आगे बढ़ें। ठीक है, चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे। अगली एक्सरसाइज है निम्नलिखित कथनों के चिन्ह लगाइए, यानी कि अगर आपको वाक्य पढ़ के कहानी को याद करके लगता है ये वाक्य बिल्कुल सही है तो सही का निशान लगाएंगे, अगर लगता है ये वाक्य गलत है तो हम गलत का निशान लगाएंगे। ठीक है, चलिए, तो चूहा बहुत ही शांत स्वभाव और भोला भाला था। जो चूहा था बड़ा ही शांत स्वभाव का, एकदम भोला भाला था। हाँ नहीं, वो बहुत ही शरारती और नटखट था। दुकानदार ने खुशी खुशी चूहे को रेशमी कपड़ा दे दिया। बिल्कुल चूहा आया, उसने रेशमी कपड़ा मांगा और दुकानदार ने यूं निकाल के दे दिया। ऐसे ही हुआ था? नहीं, दुकानदार ने मना कर दिया था पहले उसको, तो ये भी नहीं हुआ था। दर्जी ने डर कर चूहे की टोपी सिल दी। जो दर्जी था वो चूहे से डर गया और उसने उसकी टोपी सिल दी। जी हाँ, चूहे ने दी थी उसे धमकी कि तुम्हारे यहाँ जितने भी कपड़े हैं मैं सबको तोड़ दूंगा, तो वो डर गया और उसने उसको दे दी सिलकर टोपी। राजा भी चूहे से डर गया। क्या राजा चूहे से डर गया था? जी हाँ, राजा भी चूहे से डर गया था। चूहा सिंहासन पर बैठ गया और काफी देर तक आराम करता रहा। हाँ, जब राजा ने अपना सिंहासन डर के मारे चूहे को सौंप दिया तो चूहा आराम से उनके सिंहासन पे आराम करता रहा। जब उसका मन भर गया तो वो उतर के अपने बिल में चला गया। तो ऐसा भी हुआ था। ठीक है, तो ये सारी चीजें तो हमने देख ली जो कि हुई थी। ठीक है, हमने पढ़ा, ऐसा हुआ था, हमने सही और गलत के निशान लगा दिए हैं। आप भी एक बार पढ़ लीजिए, समझ लीजिए, फिर ही आगे बढ़िएगा। ठीक है, चलिए अब हम बढ़ते हैं अगली एक्सरसाइज पर। अगली एक्सरसाइज है एक के अनेक। जैसे कि मैंने बताया था, एक होता है एक वचन और एक होता है बहुवचन। ठीक है, जब एक चीज रहती है तो वो बन जाता है एक वचन। जैसे ये मेरी एक उंगली है, ठीक है, यहीं पे मेरी चार होंगी तो ये हो गया बहुवचन, क्योंकि एक से ज्यादा है तो ये हो जाएगा मेरी चार उंगलियां हैं। ठीक है, वही होता है एक से अनेक। अगर कहीं पर एक लड़की खड़ी होगी तो हम बोलेंगे एक, वहीं पे अगर तीन लड़कियां खड़ी होंगी तो हम क्या बोलेंगे कि वो क्या है, ये तीन लड़कियां हैं, ये एक लड़की है, ये एक लड़की है, ये तीन लड़कियां हैं। ठीक है, तो इसलिए हमने लिख दिया लड़कियां। जैसा कि मैंने आपको बताया था, अगर आखिरी अक्षर में ई की मात्रा होती है तो या लग जाता है। अगर ई की मात्रा नहीं होती है, जैसे कि दाना, दाना में तो ई की मात्रा नहीं है तो क्या लगती है, ए की मात्रा लग जाती है, तो हो जाते हैं दाने। बस, तो हमें एक ही चीज देखनी होती है कि आखिरी अक्षर कैसा है। आखिरी अक्षर में अगर ई की मात्रा है, जैसे कि यहाँ की, तो हम लगा देते हैं या, लड़की या। अगर ई की मात्रा नहीं है तो लग जाएगा ए की मात्रा और हो जाएगा दाने। ठीक है, यही चीज हम अब तक फॉलो करते आए हैं, अभी भी यही करेंगे और फटाफट से अपनी एक्सरसाइज करेंगे। जैसे कि कुर्सी, कुर्सी में स में है ई की मात्रा, तो क्या हो जाएगी, कुर्सियां। ठीक है, फिर है टोपी, टोपी में भी है प में ई की मात्रा, तो हो जाएगी टोपियां। ठीक है, साड़ी, साड़ी में भी ड़ में ई की मात्रा है तो क्या हो जाएगी, साड़ियां। ठीक है, फिर है कापी, कापी में भी ई की मात्रा है प में, तो हो जाएगी कापियां। ठीक है, तो हमने सिर्फ ई की मात्रा आखिरी में देखी और उसके हिसाब से या या लगा दिया, तो एक से बढ़ गए। लड़की लड़कियां, कुर्सी कुर्सियां, टोपी टोपियां, साड़ी साड़ियां और कॉपी तो कॉपियां। एक चीज होगी तो हम बोलेंगे एक कुर्सी, एक टोपी, एक साड़ी और एक कॉपी। अगर वहीं पे चार कॉपी रखी होंगी तो चार कॉपियां, दो साड़ी रखी होंगी दो साड़ियां, तीन टोपी रखी होंगी तो तीन टोपियां और पांच कुर्सी रखी होंगी तो पांच कुर्सियां। ठीक है, चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे। आगे है निम्नलिखित के लिंग बदलो। ठीक है, लिंग यानी जैसे कि चूहा का दूसरा लिंग क्या होगा, चूहिया। जैसे कि मैंने बताया था पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। ठीक है, जैसे लड़का तो लड़की हो जाता है, वैसे ही चूहा तो चूहिया। तो राजा का क्या हो जाएगा, जी हाँ, राजा का रानी। ठीक है, लड़का का वैसे ही मैंने बताया लड़का लड़की। फिर है बूढ़ा तो बुढ़िया।
फिर है घोड़ा तो घोड़ी, ठीक है। तो राजा का रानी, लड़का का लड़की, बूढ़ा का बुढ़िया और घोड़ा का घोड़ी, ठीक है। तो हमने उनके लिंग बदल दिए। फिर से चूहा का चूहिया, राजा का रानी, लड़का का लड़की, बूढ़ा बुढ़िया, घोड़ा और घोड़ी, ठीक है। चलिए इसको लिख लीजिए याद से, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है लिखना। इसको लिखिए, पॉज करिए बिल्कुल वीडियो, फटाफट से लिखिए, फिर प्ले करिए और मेरे साथ आगे बढ़िए, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे। अगली एक्सरसाइज है मिलन करो, यानी जोड़ी मिलाना है हमको। तो यहाँ पे जो चीजें लिखी है ऐसा कौन करता है, जैसे कि जो बाल काटता है तो बाल काटने वाले को हम क्या कहते हैं, नाई। जो बाल काटता है उसे हम कहते हैं नाई। तो हमें यहाँ ढूंढना है नाई का लिखा है, ये रहा नाई, तो हम इसको यहाँ से मिला देंगे, ठीक है। जो कपड़े सिलता हो, कपड़े सिलने वाला कौन होता है, दर्जी, यानी कि टेलर। तो कपड़े सिलने वाला दर्जी, तो ये रखा है दर्जी, हम यहाँ मिला देंगे। जो मोहल्ले की रखवाली करता हो, जो मोहल्ले की रखवाली करता हो उसे क्या कहते हैं, चौकीदार, यानी कि वॉचमैन, तो चौकीदार से मिला देंगे। जो मिट्टी के बर्तन बनाता हो, जो मिट्टी के बर्तन बनाता हो उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं कुम्हार, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, कुम्हार। फिर जो गाड़ी चलाता हो, जो गाड़ी चलाता है उसे क्या कहते हैं, ड्राइवर, क्या कहते हैं उसे, ड्राइवर। और जो मिठाइयां बनाता हो उसे कहते हैं हलवाई, उसे क्या कहते हैं, हलवाई, ठीक है। तो जो बाल काटता है वो होता है नाई, जो कपड़े सिलता है वो होता है दर्जी, जो मोहल्ले की रखवाली करता है वो होता है चौकीदार, जो मिट्टी के बर्तन बनाता है वो होता है कुम्हार, जो गाड़ी चलाता है वो होता है ड्राइवर, और जो मिठाई बनाता है वो होता है हलवाई, ठीक है। तो ये चीज हो गई। अब बढ़ते हैं हम आगे। आगे है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो पहला प्रश्न क्या है, चूहा कैसे स्वभाव का था? तो चूहा नटखट था। चूहा चूहा कैसा था? चूहा काफी ज्यादा बहुत ही नटखट था, ठीक है। ये हो गया आपका पहला उत्तर। अब हम बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, किस कारण चूहा बिल से बाहर नहीं निकल रहा था? तो वो है बारिश के कारण। किस कारण चूहा घर से बाहर नहीं निकल रहा था, अपने बिल से बाहर नहीं निकल रहा था? बारिश के कारण, ठीक है। ये भी हो गया। हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, सबसे पहला चूहा, सबसे पहले चूहा किसके पास गया? तो सबसे पहले चूहा गया दुकानदार के पास।
किसके पास गया? सबसे पहले सबसे पहले गया दुकानदार के पास। किसके पास? दुकानदार के पास सबसे पहले गया था चूहा। क्या लेने के लिए? अच्छा सा सुंदर सा रेशमी कपड़ा लेने के लिए गया था वह दुकानदार के पास सबसे पहले। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे। फिर है, चूहे ने आईने में अपनी टोपी देखकर क्या सोचा? जब उसने अपने आईने में टोपी देखी तो उसे क्या लगा कि ये तो बहुत ही सादी सी टोपी है, ये इसे मैं और सजवा सकता हूँ। तो उसे लगा कि ये यह बहुत सादी टोपी टोपी है। उसने आईने में देख के क्या लगा, यह बहुत सादी सी टोपी है, मैं इससे और अच्छी टोपी खरीद सकता हूँ, ये तो बहुत ही सादी सी टोपी है, मैं इसमें और क्या करूँ ऐसा। तो उसने सोचा टोपी पहन के कि ये बहुत ही सादी सी लग रही है। ठीक है, फिर क्या हुआ, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, यह चूहा राजमहल क्यों गया था? चूहा राजमहल क्यों गया था? तो चूहा राजा बनने राजमहल गया था। चूहा क्यों गया था? क्योंकि उसने सोचा मैं बिल्कुल राजा जैसा लग रहा हूं, तो चूहा राजा बनने राजमहल गया था। चूहा कहाँ गया था? चूहा राजा बनने के लिए बनने के लिए राजमहल गया था राजा के पास। ठीक है, ये भी हो गया। अब बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, चूहे ने क्या बात कहकर दुकानदार को डराया? चूहे ने ऐसा क्या कहा कि दुकानदार डर गया? तो चूहे ने कहा, चूहे ने क्या कहा था? चूहे ने कहा सारे कपड़े क्या करूंगा, सारे कपड़े कुतर दूंगा। उसने कहा कि वह सारे कपड़े कुतर देगा। तो जो दुकानदार था वो डर गया और उसने कहा तुम्हें जो करना है करो, कपड़ा ले जाना है ले जाओ, मैं तुमसे कुछ नहीं कहूंगा। तो उसने उसे तुरंत कपड़ा दे दिया, इसलिए वह डर गया था दुकानदार। किस बात से? कि चूहे ने कहा मैं तुम्हारे सारे कपड़े कुतर दूंगा। ठीक है, क्या कहा था उसने? सारे कपड़े कुतर दूंगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। आगे का प्रश्न है, चूहा कैसी टोपी पहनना चाहता था? तो चूहा सुंदर सी अच्छी टोपी पहनना चाहता था। चूहा अच्छी टोपी पहनना। तो चूहा कैसी टोपी? अच्छी सी, अच्छी जो दिखे, सुंदर जैसी, राजा जैसी टोपी जो दिखे वैसी टोपी, यानी अच्छी टोपी पहनना चाहता था। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे। तो चूहा, चूहे ने राजा को कैसे डराया? चूहे ने राजा को क्या डराया था कि मैं तुम्हारा कान कुतर दूंगा। उसने क्या बोला था? चूहे ने राजा को बोला, मैं तुम्हारे कान कुतर दूंगा। ऐसा बोला किसने? चूहा ने बोला राजा को कि अगर तुमने मुझे सिंहासन नहीं दिया तो मैं क्या करूंगा, मैं तुम्हारे रात में आके तुम्हारे कान जो है वो कुतर दूंगा। तो चूहे ने राजा से ऐसे कह के राजा को डराया और अपनी बात मनवा ली। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे। दर्जी कौन सी बात सुनकर चूहे की टोपी सिलने का तैयार हो गया था? दर्जी भी किस बात से डर गया था कि वह उसके कपड़े कुतर देगा, इस बात से डर के उसने उसकी टोपी सिल दी थी। वही उत्तर आएगा कि कपड़े कुतर देने के कारण वह डर गया और उसने उसकी टोपी तुरंत ही सिल दी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चूहा टोपी क्यों पहनना चाहता था? चूहा टोपी क्यों पहनना चाहता था? अच्छा दिखने के लिए। ठीक है, तो यहाँ हम ये भी कह सकते हैं राजा बनने के लिए। चूहा राजा बनने के लिए टोपी पहनना चाहता था। ठीक है, तो अपनी बस बात मनवाना चाहता था, इसलिए वो टोपी पहनना चाहता था। किस वजह से? राजा बनने के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो आगे क्या है, एक दो क्रम, पाठ के अनुसार वाक्य को, यानी हमने कहानी पढ़ी हुई है तो हम इसको एक दो क्रम में लिख सकते हैं जैसा जैसा कहानी में होता गया था। पहला वाक्य क्या है, दुकानदार ने चूहे को रेशमी कपड़े का टुकड़ा दे दिया। फिर है, चूहे ने, दुकानदार ने चूहे को सुनहरे और रुपहले सितारे दे दिए। चूहा जल्दी तैयार होकर शहर की ओर निकल पड़ा। चूहा सिंहासन पर बैठा और काफी देर वहां आराम करता रहा। चूहा गजमहल नहीं है, यह है राजमहल। राजमहल में राजा के पास पहुंचा। दर्जी ने चूहे की टोपी सिल दी। सभी दोस्त चूहे की कहानी सुनना चाहते थे। सबसे पहले ये हुआ था ये वाला वाक्य कि चूहा जल्दी तैयार होकर शहर की ओर निकल पड़ा। फिर ये था कि दुकानदार ने चूहे को रेशमी कपड़ा दे दिया। रेशमी कपड़ा देने के बाद वो दर्जी के पास गया और दर्जी ने चूहे की टोपी सिल दी। जब उसे कपड़ा मिल गया तो कपड़ा लेके वो दर्जी के पास गया। दर्जी के पास जाके उसने उसे टोपी सिलवा ली। टोपी सिलने के बाद जब उसने आईने में अपने आप को देखा तो उसने कहा बड़ी ही सादी सी टोपी है, इसमें थोड़े से चांद सितारे लगवाऊंगा। तो वह दुकान दुकानदार ने चूहे को सुनहरे और रुपहले सितारे भी दे दिए। तो ये हो गया चौथा। फिर फिर क्या हुआ कि चूहा राजमहल में राजा के पास पहुंचा। ये हो गया पांचवा। फिर चूहा सिंहासन पर बैठा और काफी देर तक वहां आराम करता रहा। ये हो गया छठा। और सातवां ये था जब वो आखिरी में अपने घर पहुंचा तो उसने अपने दोस्तों को ये कहानी सुनाई। तो सभी दोस्त चूहे की कहानी सुनना चाहते थे। ठीक है, तो अब हम इसको पढ़ेंगे लाइन वाइज तो हमें समझ में आएगा कि हमने जो क्रम दिए हैं, जो नंबरिंग करी है वो सही है कि नहीं। तो सबसे पहले चूहा जल्दी तैयार होकर शहर की ओर निकल पड़ा। फिर चूहा दुकानदार ने चूहे को रेशमी कपड़े का टुकड़ा दे दिया। दर्जी ने चूहे की टोपी सिल दी। दुकानदार ने चूहे को सुनहरे और रुपहले सितारे दे दिए। चूहा राजमहल में राजा के पास पहुंच गया। चूहा सिंहासन पर बैठा और काफी देर तक आराम करके करता रहा। फिर सभी दोस्तों ने चूहे की कहानी सुनना चाहते थे। ठीक है, तो ये हो गई हमारी कहानी पूरी जिसमें हमने उनको सही क्रम दे दिया है। इसको लिख लीजिए, उसके बाद आगे बढ़िएगा। चलो अब बढ़ते हैं हम आगे। आगे है नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ से मिलाना है। जैसे कि नटखट का मतलब क्या होता है? नटखट मतलब खूब शरारती। जैसे आप सब लोग हैं खूब नटखट, वैसे ही चूहा था नटखट, उसका मतलब होता है शरारती। झटपट का मतलब क्या होता है? तुरंत, जल्दी। झटपट यानी फटाफट से, तुरंत। तो हम झटपट को मिला देते हैं जल्दी से। फिर है बर्बाद। बर्बाद यानी पूरी तरह से नष्ट कर देना। बर्बाद यानी पूरी तरह से नष्ट कर देना, तो बर्बाद को हम मिलेंगे नष्ट करना। आईना यानी शीशा। आईना यानी क्या होता है? शीशा। और बेवकूफ यानी होता है मूर्ख। ठीक है, बुद्धू यानी कि मूर्ख। ठीक है, तो हमने सभी को उनके जो अर्थ है, अर्थ यानी मीनिंग, उनसे मिला दिया है। नटखट यानी शरारती, झटपट यानी जल्दी, बर्बाद यानी नष्ट करना, आईना यानी शीशा और बेवकूफ यानी कि मूर्ख। ठीक है, तो इसे भी जल्दी से जोड़ी बना लीजिए और लिख लीजिए और समझ लीजिए कि किसका मतलब क्या होता है। ठीक है, चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे। अब है निम्नलिखित शब्दों को वाक्य में प्रयोग कीजिए। ये शब्द को अब हम वाक्य में उपयोग करेंगे। जैसे कि शरारत, तो हम ये बोल सकते हैं चूहा बहुत शरारत करता था। ठीक है, तो हमने शरारत शब्द का उपयोग कर लिया है कि चूहा बहुत ही शरारत करता था। फिर झटपट, तो तुम बोल सकते हो मैं झटपट अपना घर का पाठ कर लेता हूँ। तो हमने क्या बोला कि आप लोग घर का पाठ मतलब होमवर्क, तो मैं झटपट अपने घर का पाठ कर लेता हूँ, तो हमने झटपट का उपयोग कर लिया। ठीक है, आईना, तो आईना क्या, आईने का हम क्या बना सकते हैं कि मैं सुबह उठकर आईना देखता हूँ या देखती हूँ। ठीक है, तो मैं सुबह उठकर आईना देखती हूँ, तो हमने आईने का भी उपयोग कर लिया। ठीक है, तो तीन शब्द मैंने बता दिए। चूहा बहुत शरारत करता था, मैं झटपट अपना घर का पाठ कर लेता हूँ, मैं सुबह उठकर आईना देखता हूँ। ठीक है, तो हमने तीन शब्दों का उपयोग इस तरह से कर लिया। दो बच्चे हैं, टोपी और सितारे, तो ये दो शब्दों के वाक्य आप लोग बनाएंगे और मुझे बताएंगे। ठीक है, तो इन तीनों को लिख लीजिए और बाकी दो के वाक्य भी अपने मन से बना लीजिए। ठीक है, चलिए हम बढ़ते हैं आगे। आप वीडियो को पॉज करके लिख सकते हैं। नीचे कुछ व्यक्ति दिए हैं, उनकी ड्रेस देखकर उनका नाम बताना है। तो ऐसी ड्रेस कौन पहनता है? ये है पुलिस इंस्पेक्टर। फिर ये है हमारे वॉचमैन यानी कि चौकीदार। ये है डॉक्टर। और ये कौन है? ये है पोस्टमैन, जिन्हें हिंदी में कहते हैं डाकिया। ठीक है, तो ये है पुलिस, ये है चौकीदार, ये है डॉक्टर और वो है डाकिया। ठीक है, जो सबको चिट्ठी देते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। आगे है चूहे के चित्र में मन चाहे रंग भरो, तो इसको रंग बिरंगा चूहा बना दीजिए, जैसा आपको बनाना है उस तरह के रंग इसमें भर दीजिए। ठीक है, तो इसी के साथ हमारी Worksheet होती है खत्म। Worksheet जो थी कि चैप्टर नंबर 14 की नटखट चूहा, उसकी Worksheet हमने कर ली है खत्म। अब आपको यूट्यूब पे मेरा कोई भी टॉपिक, कोई भी चैप्टर अगर नहीं मिलता है तो क्या करना है, गूगल पे जाना है, टाइप करना है Magnet Brains डॉट कॉम। जैसे ही सर्च करेंगे आपके सामने ये डेस्कटॉप ओपन हो जाएगा। नीचे आपको क्लासेस दिख रही हैं, आप क्लास वन पे क्लिक कीजिए। क्लास वन से आपको सब्जेक्ट सारे दिखने लगेंगे, हिंदी, इंग्लिश, ग्रामर, इंग्लिश। आपको जो भी सब्जेक्ट देखना है, आपको हिंदी देखना है, नीचे लिखा हुआ है वॉच now, उस पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको अपनी बुक का नाम रिमझिम बुक दिखने लगेगा, उस पर क्लिक कीजिए, आपको सारे चैप्टर्स दिखने लगेंगे, सारी कहानियां, सारी कविता उसी सीक्वेंस में जिस सीक्वेंस में आपकी बुक में है।
आपको जो भी चैप्टर देखना है आप उस पर क्लिक कीजिए और आपके सामने इस तरह से वीडियो जो है स्टार्ट हो जाएगा। तो बहुत ही आसान है, इस तरीके से आप कोई भी चैप्टर, कोई भी टॉपिक मेरी क्लास का या कोई भी क्लास का ढूंढ सकते हैं, ठीक है। तो जैसा कि हमने कंप्लीट कर ली अपनी Worksheet, इसी तरह अब आपका आखिरी चैप्टर और बचा है चैप्टर 15, जिसकी हमें Worksheet करनी है। उसके बाद हमारी Worksheet भी हो जाएंगी ख़त्म। तो थोड़ा सा और वेट करिए और देखते रहिए Magnet Brains और करते रहिए like, subscribe and share. Thank you.